राजस्थान में मुख्यमंद्र शोग गहलोत और सचिन पाइलेट के बीच विवाद फिलहाल थम गया है लेकिन इस बास से इंकार नहीं किया जा सकता है कि पार्टे में दोनों के बीच वर्चास्व की लड़ाई पूरी तरह से खत्म हो गई है राजनीती के जानकार मानते हैं कि दोनों नेताओं के बीच तकराव के हालाद फिर से देखने को मिल सकते हैं राजस्थान के अशोग गहलोत सरकार ने विधान सभा में विश्वास मत जित लिया है इसके साथ ही सदन की कारेवाही 21 अगस्त तक स्थकित कर दी गई है इसके बाद कॉंग्रेस की ओर से कहा गया कि गहलोत वेस पालट की जंग खत्म हो चुकी है मेडिया में लगातार खबरे चल रही है कि इस विवाद में सचिन पालट मुख्यमंत्रिय अशोग गहलोत पर भारी पड़े हैं लेकिन इस पूरे प्रकरण में थोड़ा भीतर जहाकने पर कुछ और ही बास समझा रही है इसे दो घटनाओं से समझने की कोशिश करते हैं पहला अजय माकन को राजस्थान का प्रभारी बनाया जाना दिल्ली के बड़े राजनेता अजय माकन को राजस्थान कॉंग्रिस का प्रभारी बनाया गया है माकन को अवनाश पांडे की जगह राजस्थान के लिए पार्टी का प्रभारी महासचिव नियुक्ति किया गया मीडिया में खबर आई कि अजय माकन की नियुक्ती सच इन पालेट की एक किस्म की जीत है लेकिन थोड़ा पीछे जाने पर कुछ औरी कहानी देखने को मिल रही है दरसर अशोग गहलोत लंबे समय तक दिल्ली कॉंग्रस के प्रभारी रह चुके हैं साल 2012 के बाद जब दिल्ली की राजनीती में ततकालीन मुख्यमंत्री शीला दिक्षित और कॉंग्रस नेता अजय माकन के बीच वर्चस्व की जंग जारी थी तब अशोग गहलोत ने प्रभारी के तौर पर अजय माकन को सपोर्ट किया था इस घटना से समझ सकते हैं कि अशोग गहलोत और अजय माकन के दिश्टे कैसे होने प्रियंका गांधी वाद्रा और राहूल गांधी की दखल के बाद सचिन पालट और अशोग गहलोत आपस में मिले और दोनों के बीच सारी बाते ठीक होने की बात कही गे इस मुलाकात के दौरान मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने कहा कि अगर सचिन पालट और उनके साथ गय विधायक नहीं भी आते तो भी वे वहमत साबित कर देते लेकिन अगर वे आ गये हैं तो और भी अच्छा है यानि गहलोत ने सारजनिक रूप से संदेश देने की कोशिश की कि पालट अपनी गरत से आए हैं उन्हें उनकी खास जरूरत नहीं है इसी मुलाकात के दौरान मुख्यमंत्री अशोग गहलोत काले रंग का मास्क लगा कर पहुँचे थे राजनिती के जानकार इसके मायने निकाले कि शायद मुख्यमंत्री गहलोत यह संदेश देने की कोशिश कर रहे थे कि वे इस दोस्ती के खलाफ हैं वहें दूसरी तरफ सचिन पालट सफेद मास्क लगा कर पहुँचे थे सफेद रंग सादगी और युद्ध विराम का प्रतीक है कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने राजस्थान में पालट एवं पार्टी के अन्य भागी नेताओं की ओर से उठाए गए मुद्धों के समाधान के लिए तीन सदस्य समीति का भी गठन किया है पार्टी के वरिष्ठ नेता एहमद पटेल, अजय माकन, तथा संगठन, महासचिप केसी वेनुगबाल समीति के सदस्य से बनाए गए है ये तीनों नेता मुखे मत्री अशोग गहलोत के करीब ही माने जाते है अशोग गहलोत की कोशिश से ही केसी वेनुगबाल राजस्थान कोटे से राजसभा पहुंचे है एहमद पटेल को राजसभा चुनाव में जीत दिलाने के लिए अशोग गहलोत ने गुजरात में सारी प्लानिंग की थी इसके अलावा करीब 35 दिनों के हंगामा और विवाद के बाद ये अशोग गहलोत मुखिमंत्री के पत पर वने गवे हैं जबकि सचिन पालेट गुट की पहली डिमांड ही थी कि राज्य में नेतरत हो बदला जाए इन सारी घटनाओं को देखते हुए अंदाजा लगाया जासा है कि राजस्थान कॉंग्रेस बर्चस्व की जंग में मुखिमंत्रे शोग गहलो ड्राइविंग सीपर है ये सचिन पालेट साथ ही ये भी अंदाजा लगाया जासकता है कि कॉंग्रेस देख सुनिया गांधी कितना सचे पालेट के पक्ष में पैस ले ले रही है जानकारी सूत्रो एमबम सूत्रो श्रोज से प्राप्त्रों जानकारी पर आपकी क्या रहा है कमिल बॉक्स में कर जल्रु बिताए